नए साल के दिन कहीं से एक धतूरे का फूल तोड़ लाना, क्योंकि धतूरे में इतनी शक्ति है, वो किसी भी व्यक्ति को करोड़पति बना सकता है। वेदों और पुराणों में सबसे ज़्यादा चमत्कारी पुष्प, सबसे ज़्यादा चमत्कारी पौधा अगर किसी को बताया गया है तो वो है dhatura. ये एक बहुत ही रहस्यमय, विचित्र, बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी फूल है जो किसी भी व्यक्ति को रंक से राजा बना सकता है। नए वर्ष के दिन अगर आप ये उपाय करोगे तो पूरे वर्ष आपके जीवन में धन और पैसों की कमी नहीं आएगी। आपको कहीं से धतूरे का एक पुष्प लेके आना है। उस पुष्प को लेकर जहाँ पर आपके घर के आसपास शिवलिंग वाला मंदिर है वहाँ पर आपको जाना है। भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको उस पुष्प को अर्पित करना है। एक मंत्र का जाप करना है, ओम ह्रीं क्लीं महादेव मनोकामनाएं पूर्णाय नमः स्वाहा। इस मंत्र का इक्यावन बार आपको जाप करना है। पूरे वर्ष में आपको क्या-क्या चाहिए, आपकी क्या-क्या मनोकामना है, जो भी चाहिए मांग लेना है, आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। अब महादेव को प्रणाम करना है, उस पुष्प को वापस उठाना है और जहाँ पर घर में आपकी तिजोरी है, जहाँ पर आप धन पैसा रखते हैं, उस पुष्प को वहाँ रख देना है। जब तक वो पुष्प आपकी तिजोरी में रहेगा, पैसा खुद ब खुद खुद खींच कर चला आएगा। जो नया कार्य करोगे उसमें सफलता मिलेगी, अटके कार्य पूर्ण होंगे, नए वर्ष में नई सफलताएं आपके जीवन में आएगी। चारों तरफ से पैसा घर में आने लगेगा, स्वयं महादेव का आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा।